नमस्कार दोस्तों, टोटल खबरी चैनल पर आपका स्वागत है। Agnipath scheme को लेकर देश भर में युवाओं द्वारा विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। विरोध प्रदर्शन करने वालों की मांग है कि agnipath yojana को सरकार को वापस ले और सेना में भर्ती की जो पुरानी प्रक्रिया है उसी के तहत सेना में भर्तियां की जाए। देश के कई हिस्सों में विरोध के नाम पर हिंसा और उत्पात मचाने की घटनाएं भी सामने आ रही है। अब इसी को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है। आज तीनों सेनाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और इसमें सेना की ओर से हिंसा करने वालों को साफ तौर पर चेतावनी दी गई है कि अगर उनके खिलाफ FIR दर्ज होती है तो वे अग्निवीर नहीं बन सकेंगे। Lt Gen Anil Puri ने कहा है कि जब अभ्यर्थी आवेदन करेंगे तो उन्हें यह उल्लेख करना होगा कि वह agnipath yojana के विरोध के दौरान हिंसा और तोड़फोड़ करने वालों में शामिल नहीं थे। उन्होंने आगे कहा कि इस योजना पर पिछले दो साल से काम चल रहा था, अब की बार हर बारीकी पर ध्यान दिया गया। हमने योजना में आयु सीमा दो साल इसलिए बढ़ाई है क्योंकि युवाओं का दर्द हमने समझा है। लेफ्टिनेंट जनरल ने आगे कहा कि हम यंग आर्मी चाहते हैं, यह योजना अब किसी भी कीमत पर वापस नहीं होगी। उन्होंने कहा कि योजना पर जो लोग सवाल उठा रहे हैं कि अग्निवीर चार साल बाद क्या करेंगे, तो हम साफ करना चाहते हैं कि हमारे देश की पचासी इंडस्ट्री ने कहा है कि वह अग्निवीरों को लेना चाहते हैं, लेकिन ये रातों रात संभव नहीं है। तो दोस्तों, लेफ्टिनेंट जनरल ने साफ कर दिया है कि यह भर्ती की जो नई प्रक्रिया agnipath है ये किसी भी कीमत पर वापस इसे नहीं लिया जाएगा। इस बारे में आपके क्या विचार है कमेंट के जरिए हमें बताएं और हम इस वीडियो को यहीं पर देंगे विराम और मिलेंगे अगले वीडियो में।